बताएँ। तो देखिए, आज हम बौद्ध धर्म में क्या जाने वाले हैं? त्रिपिटक के बारे में। क्या जी? त्रिपिटक के बारे में, ठीक है ना? तो त्रिपिटक आपका है कि मान के चलिए एक सब्जेक्ट की तरह है, जिसके तीन पार्ट हैं। जिसके कितने पार्ट है जी? तीन पार्ट है। कौन कौन पार्ट है? एक सुत्त पिटक है, एक विनय पिटक है और क्या जी? अभिधम्म पिटक है। तो हमने आपको क्या बताया कि त्रिपिटक भाई साहब क्या है? तो देखिए, सबसे पहली बात बताए तो बौद्ध त्रिपिटक क्या होता है? तो बौद्ध धर्म का एक प्रमुख और प्राचीनतम ग्रंथ है। ये क्या है? तो यह बौद्ध धर्म का प्रमुख और क्या जी? प्राचीनतम ग्रंथ है। मतलब बहुत ही प्रमुख है और सबसे क्या जी? प्राचीनतम है, मतलब बहुत ही पुराना है। क्या जी? पुराना है। तो ये आपका जो त्रिपिटक है ये प्रमुख और प्राचीनतम क्या जी? ग्रंथ है। और इस ग्रंथ के कितने भाग हैं? तीन भाग हैं। एक है सुत्त पिटक, एक है विनय पिटक और एक है अभिधम्म पिटक, ठीक है। फिर क्या, इसमें महात्मा बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति से लेकर मोक्ष प्राप्ति तक की बातों को संग्रहित किया गया है। तो आपका त्रिपिटक में क्या किया गया है कि महात्मा बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति से लेकर मोक्ष प्राप्ति तक के बातों को क्या किया गया है? संग्रहित किया गया है, उसका विवरण दिया गया है। किसमें दिया गया है? त्रिपिटक में। और त्रिपिटक के कितने भाग हैं? तीन भाग है। कौन कौन? सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। अब भाई क्या देखिए, मतलब देखिए ज्ञान प्राप्ति के लिए क्या बोला जाता है? बुद्धित्व। क्या जी? बुद्धित्व, ठीक है। और मोक्ष प्राप्ति क्या बोलते हैं? महापरिनिर्वाण। क्या बोलता है जी? महापरिनिर्वाण, ठीक है। अब भाई क्या देखिए, इसकी निर्माण काल या रचना काल, मतलब त्रिपिटक की निर्माण काल या रचना काल कब से कब माना जाता है? तो 1000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक। कब जी? 1000 ईसा पूर्व से क्या जी? 500 ईसा पूर्व माना जाता है। सॉरी सॉरी सॉरी, 100 से 500 ईसा पूर्व तक। 100 से कितना जी? 100 से कितना जी? 500 ईसा पूर्व तक। अब भाई क्या त्रिपिटक सिंहल देश, ध्यान दीजिए, त्रिपिटक क्या जी? सिंहल देश यानी श्रीलंका में लिखा गया है। त्रिपिटक जो है ना ये कहाँ लिखा गया है? सिंहल देश यानी क्या जी? श्रीलंका में लिखा गया, ठीक है ना। श्रीलंका में सिंगली भाषा बोली जाती है, ठीक है। अब किस भाषा में लिखा गया है? तो पाली भाषा में। किस भाषा में लिखा गया जी? पाली भाषा में। तो अभी तक आपने त्रिपिटक के बारे में क्या जाना कि त्रिपिटक जो है ना बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन और प्रमुख ग्रंथ है। और इस ग्रंथ में क्या किया है, महात्मा बुद्ध के आपका है क्या कि ज्ञान प्राप्ति से लेकर मोक्ष प्राप्ति तक, यानी कि बुद्धसत्व से लेकर महापरिनिर्वाण तक की बातें को लिखा गया है। और इसके तीन भाग है, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। क्या जी? अभिधम्म पिटक। इसकी जो रचना काल है वो 100 से कितना जी? 500 ईसा पूर्व तक है। फिर आपका है क्या कि मतलब इसको त्रिपिटक को सिंहली देश यानी श्रीलंका में लिखा गया है। किस भाषा में लिखा गया है? तो पाली भाषा में लिखा गया है, ठीक है ना। ऐसे कर कर आप याद करेंगे।
अब सुत पिटक, पहला क्या जी? सुत पिटक। तो सुत पिटक इस ग्रंथ में महात्मा बुद्ध की जीवनी है। क्या जी? महात्मा बुद्ध की क्या जी? जीवनी है। अब है क्या? सुत पिटक अपने विषय और विस्तार तथा रचना के दृष्टि से त्रिपिटक का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। तो त्रिपिटक का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? सुत पिटक है। किस आधार पर है? तो अपने विषय और क्या जी? विस्तार और रचना के दृष्टि से। किस दृष्टि से जी? विषय विस्तार और क्या जी? रचना जी। विषय मतलब उसमें क्या क्या बातें हैं, ठीक है ना। फिर विस्तार मतलब कहाँ तक वो है, ठीक है। और फिर रचना मतलब वो रचना मतलब कितनी क्या क्या बातें उसमें नोट की गई है रचना के द्वारा। अब इसका अनुमोदन स्वयं भगवान बुद्ध ने किया है। इसका अनुमोदन जो है कौन किया जी? स्वयं भगवान बुद्ध ने। यानी कि इसमें ज्यादातर बातें जो है भगवान बुद्ध की है। किसकी है जी? भगवान बुद्ध की है और उनके अपने खास शिष्यों की है, ठीक है, उनके अनुयायियों की है। और इसके पांच भाग हैं। इसके कितने भाग हैं? मतलब त्रिपिटक के पांच भाग है। कौन कौन? सॉरी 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 सुत पिटक कितने भाग है जी? पांच भाग है। कौन कौन? तो दीर्घ है क्या कि दीर्घ निकाय या दीर्घ निकाय। दूसरा क्या है? मझिम क्या जी? मझिम निकाय। फिर क्या है? संयुक्त निकाय। और फिर क्या जी? अंगुत्तर निकाय। और क्या जी? खुदक निकाय। ये मान के चलिए एक सुत पिटक, ये मेन सिलेबस हो गया त्रिपिटक, उसका पार्ट हो गया सुत पिटक, और फिर इसके पार्ट है ये पांच, समझना, सिलेबस के अकॉर्डिंग समझ लीजिए। अब दूसरा, अब आगे देखिए, सुत का संस्कृत रूपांतरण सूत्र में किया जाता है। किसमें किया जाता है जी? हाँ, तो ये आप सुत पिटक में अभी तक आपने क्या देखा कि ये इस ग्रंथ में महात्मा बुद्ध की जीवनी लिखी गई है, ये महत्वपूर्ण ग्रंथ वो है दृष्टि रचना के आधार पर, और इसका अनुवादन स्वयं भगवान बुद्ध किए हैं, और इसमें इसके पांच भाग होते हैं। फिर आपका है क्या कि सूत्र का संस्कृत रूपांतरण सूत्र में किया जाता है। किसमें किया जाता है जी? सूत्र में किया जाता है, परंतु सूत्र, सूत्र में सूत्र के मूल लक्षण नहीं है। परंतु सूत्र जो वर्ड है ना, उसमें सूत्र के मूल लक्षण क्या जी? नहीं है। अब है क्या कि सूत्र का विशेष लक्षण क्या होता है, ध्यान दीजिए। तो सूत्र का विशेष लगता है कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक अर्थ व्यतीत करना। सूत्र का अर्थ क्या होता है? कम से कम शब्दों में अधिक अर्थ क्या करना, व्यतीत करना। जैसे मान के चलिए फार्मूला के रूप में फिजिक्स में थोड़ा जाइएगा तो फार्मूला छोटा होता है, लेकिन वो बहुत ज्यादा शब्दों को क्या करता है, बतलाता है। लेकिन इस चीजों से आपका है क्या सूत्र पिटक का कोई मतलब, मतलब नहीं है। तो है क्या सूत्र पिटक, अब आगे देखिए, किंतु सूत्र पिटक के इस प्रकार के लक्षण से, जो ये लक्षण है, इस प्रकार के लक्षण से लक्षण विद्यमान क्या जी नहीं है। अब है सूत्र पिटक के अंगुत्तर निकाय से 16 महाजनपद की जानकारी मिलती है। तो सूत्र पिटक के अंगुत्तर निकाय से क्या मिलता है जी? 16 महाजनपद की जानकारी मिलती है। तो सबको जानता है कि 16 महाजनपद जानकारी अंगुत्तर निकाय से मिलता है, लेकिन अंगुत्तर निकाय से कि, किससे भाई साहब? सूत्र पिटक। किसके जी? सूत्र पिटक के।
तो अंगुत्तर निकाय किसका भाग है जी? सुत पिटक का भाग है। किसका भाग जी? सुत पिटक। और सुत पिटक किसका भाग है? त्रिपिटक का भाग है, ठीक है ना। एक कनेक्टिंग वो चला गया। तो इसमें वही कोई देखा था जी। तो एक बार फिर से आप सुनिए, सुत पिटक क्या है? तो सुत पिटक एक महत्वपूर्ण आपका है क्या कि सुत पिटक एक त्रिपिटक का भाग होता है, आप ऐसे लिख सकते हैं, जो इसमें महात्मा बुद्ध के जीवनी लिखी गई है और इसे यह सबसे महत्वपूर्ण भाग है, शॉर्टकट में ऐसे लिख सकते हैं। और इसका अनुमोदन स्वयं महात्मा बुद्ध करते हैं और इसके पांच भाग है, जिसमें से एक प्रमुख भाग है क्या, जो अंगुत्तर निकाय, जिसमें सोलह महाजनपद की बात की व्याख्या की गई है। इस तरह आप शॉर्ट में लिख सकते हैं। अब आगे देखिए विनय पिटक। तो विनय पिटक है क्या कि इसमें भिक्षुओं के लिए नियम कानून दिए गए हैं, ठीक है ना। इसमें क्या गया है जी? भिक्षुओं के लिए नियम दिया गया है कि वो किस तरह मतलब पालन नियम को करेंगे। अब है क्या, इसके तीन भाग है। इसके कितने भाग है जी? तीन भाग है। किसके भाई साहब? विनय पिटक के। तो विनय पिटक के तीन भाग है, कौन कौन? सुत विभंग, अब है क्या खंदक और क्या है जी परिवार। सुत विभंग, खंदक और परिवार। सुत विभंग, खंदक और क्या जी परिवार। फिर इस खंदक के भी दो भाग है, महावग, क्या जी महावग और क्या जी चुलवग। महावग और क्या जी चुलवग है। तीसरा है हमारा अभिधम्म पिटक। क्या जी? अभिधम्म पिटक। तो अभिधम्म पिटक में है क्या कि महात्मा बुद्ध की दर्शन की बात है। महात्मा बुद्ध क्या जी? दर्शन की बात। पहले में जीवनी की बात है, दूसरे में नियम की बात है महात्मा बुद्ध की, तीसरे में दर्शन की बात है। इसमें सात ग्रंथों का समावेश है, मतलब अभिधम्म पिटक में सात ग्रंथ है। कितने ग्रंथ है जी? सात ग्रंथ है। कौन कौन? धम्म संगनी, क्या जी? धम्म संगनी और क्या जी? विभंग, धम्म संगनी और क्या जी? विभंग, कथावत्थु, क्या जी? कथावत्थु और क्या जी? पुग, पुग है क्या? पुगलंग पयति, पुगलम पयति, धातु कथा, यमक और क्या जी? पठान, ठीक है। ये आपके ग्रंथ क्या है अभी अभिधम्म पिटक में शामिल है। अभिधम्म पिटक के अनुसार मैत्रेय, क्या जी? मैत्रेय, जो कि संस्कृत भाषा में, फिर क्या मैत्रेत्य, क्या जी? मैत्रेत्य पाली भाषा, या मैथिली यानी कि सिंहली भाषा। बौद्ध मान्यताओं के अनुसार भविष्य के बौद्ध हैं, क्या जी? भविष्य के बौद्ध हैं, मतलब भविष्य के बौद्ध जो है अभिधम्म पिटक के अनुसार कौन होंगे? तो या तो वो मैत्रेय हो सकते हैं, या तो मैत्रेय हो सकता है, या तो क्या सकता है जी? मैथिली हो सकता है, ठीक है। और आगे देखिए आपका है क्या कि बौद्ध परंपराओं के अनुसार मैत्रेय एक बोधिसत्व है। क्या जी? बोधिसत्व है। बोधिसत्व जानते हैं किसे कहते हैं? जो आपका क्या करता है, मोक्ष प्राप्त कर लेता है और दूसरों को भी मोक्ष प्राप्त करने के लिए प्रेरण करता है, उत्प्रेरित करता है, तो उसे कहा जाएगा बोधिसत्व। और है क्या कि जो भविष्य में अवतरित होंगे, मतलब अवतार लेंगे, मतलब महात्मा बुद्ध की तरह क्या भविष्य में वो क्या करेंगे, अवतार लेंगे, ठीक है ना। ये बात अभिधम्म पिटक में कही गई है कि महात्मा बुद्ध कोई अवतार लेगा, फिर उसका मतलब आगे तरफ कार्य, कार्य करने को बढ़ाएगा।
और ये वर्तमान बौद्ध होंगे, ये वर्तमान क्या होंगे जी? बुद्ध होंगे, और उस समय के वो बुद्ध कहलाएंगे, ठीक है, बुद्ध कहलाएंगे। और ये संसार की रक्षा करेंगे। और ये क्या करेंगे जी? संसार की रक्षा करेंगे। तो सवाल आपको मतलब ये पूछेगा संसार की रक्षा करेंगे जो भविष्य में जो अवतारित होंगे, बौद्ध अवतारित होंगे, वो कौन होंगे? तो आपको रहेगा क्या जी? मैत्रेय। क्या जी? मैत्रेय। आप क्या ठीक लगाएंगे? मैत्रेय। मैं लिखा हूं ना जी कि बौद्ध परंपरा के अनुसार मैत्रेय एक बोधिसत्व है जो भविष्य में अवतरित होंगे, जो फ्यूचर में क्या होंगे? अवतार लेंगे, और वह एक वर्तमान क्या होंगे जी? बुद्ध कहलाएंगे, और यही संसार की रक्षा करेंगे।